दोस्तों आप सभी का स्वागत है S.K TECHENICIAL CLASSES में। तो चलिए दोस्तों आज बात करेंगे Transistor और Transistor के सभी प्रकार के प्रश्न को देखते हुए आगे बढ़ेंगे। तो आप लोग वीडियो में इन तक जरूर बने रहिएगा और साथ ही साथ अगर आप लोग कोई भी टेक्निकल गवर्नमेंट एग्जाम का तैयारी कर रहे हैं तो आप लोगों के लिए वीडियो बहुत हेल्पफुल होने वाला है, ठीक है। और आप लोगों से मैं क्षमा मांग रहा हूं क्योंकि दोस्तों आज के डेट में बोला था, यानी कि आज के दिन में बोला था कि मैं लाइव आऊँगा, लेकिन किसी कारणवश जो है टाइम नहीं होने के कारण मैं लाइव नहीं आ सका। तो नेक्स्ट संडे को जो है पूरा प्लानिंग है, यानी कि 110% है कि मैं लाइव आऊँगा, ठीक है ना। और आप लोगों का जितना भी क्वेश्चन हो वहाँ पे क्लियर आप लोग कर लीजिएगा। एग्जाम कब तक होगा, तैयारी कैसे करें, है ना, कितना स्कोर आ रहा है, टेक्स्ट लगा रहे हैं, तो सभी बातों को देखा जाएगा। तो चलिए आज सबसे पहला प्रश्न से स्टार्ट करते हैं। आज का सबसे पहला प्रश्न दिया है, एक Transistor का उपयोग शांत अवस्था में किया जाता है, ठीक है, यानी कि Transistor का जो उपयोग करते हैं शांत अवस्था में, ठीक है, कब किया जाता है? Transistor का जो उपयोग किया जाता है शांत अवस्था में कब करते हैं भाई? तो शांत अवस्था में उस स्थिति में किया जाता है जब इनपुट पर, है ना, जब इनपुट पर दोस्तों, है ना, इनपुट पर जो है कोई सिग्नल अप्लाई ना हो, ठीक है ना, इनपुट पर यानी कि कोई सिग्नल, है ना, इनपुट पर दोस्तों कोई सिग्नल अप्लाई ना हो, ठीक है ना, कोई सिग्नल अप्लाई ना हो, तब ये जो दोस्तों शांत अवस्था में वर्क करता है। तो ए में जो दिया हुआ है कह रहा है कि यह अनबायस्ड है, तो ये तो गलत है भाई। बी में कह रहा है यानी कि इनपुट पर कोई सिग्नल अप्लाई ना हो, तो करेक्ट आंसर जो होने वाला है ऑप्शन इसका बी सही हो जाएगा, ठीक है। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। आज का अगला प्रश्न दिया हुआ है, क्वेश्चन में कह रहा है, क्वेश्चन में दिया है कि पीएनपी, पीएनपी Transistor में धारा डैश द्वारा प्रवाहित होता है, ठीक है, किसमें, यानी कि पीएनपी में। Transistor दो प्रकार का होता है, एक यानी कि पीएनपी होता है और एक यानी कि एनपीएन होता है, ठीक है, एनपीएन होता है, तो ये ध्यान रखिएगा। और रही बात यानी कि पीएनपी में जो धारा प्रवाहित होता है उसके बारे में इसमें क्वेश्चंस में पूछ रहा है, ठीक है। तो पीएनपी में दोस्तों यानी कि धारा जो प्रवाहित होता है वो छेद के माध्यम से प्रवाहित होता है, ठीक है, छेद के माध्यम से पीएनपी में। जबकि एनपीएन में अगर पूछता तो वहाँ जो होगा दोस्तों, वहाँ जो प्रवाहित होता है, ठीक है ना, यहाँ पे छेद के होल्स के, और वहाँ पे जो प्रवाहित होता है यानी कि इलेक्ट्रॉन के माध्यम से, ठीक है ना। तो ऑप्शन किसमें दिया है छेद, ठीक है, छेद का मतलब होल्स, ठीक है ना, इसका मतलब ये हुआ होल्स हुआ, ठीक है, क्या हुआ, होल्स हुआ। तो यानी कि होल्स के माध्यम से यानी कि पीएनपी Transistor में होता है, लेकिन एनपीएन Transistor में जो अगर पूछता दोस्तों तो वहाँ जो होता है वो इलेक्ट्रॉन के माध्यम से होता। तो राइट आंसर ऑप्शन इसका सी सही होने वाला है, क्योंकि सी में जो दिया हुआ है छेद दिया हुआ है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। आज का अगला प्रश्न दिया हुआ है, क्वेश्चंस में कहा रहा है कि Transistor एम्पलीफायर में एमीटर बाईपास धारिता किस लिए प्रयोग की जाती है, किसमें, यानी कि Transistor एम्पलीफायर में, ठीक है ना, किसमें, Transistor यानी कि एम्पलीफायर में दोस्तों एमीटर बाईपास धारिता किस लिए प्रयोग करते हैं। ऑप्शन ए में कह रहा है प्रतिबाधा मिलाने के लिए, बी में कह रहा है बैंड विड्थ को सीमित करने के लिए, सी में कह रहा है आवृत्ति को नियंत्रित करने के लिए, डी में कह रहा है प्रवर्धित एसी सिग्नल को कम रिएक्टेंस का पथ प्रदान करने के लिए। तो देखिए दोस्तों यानी कि बाईपास धारिता जो प्रयोग किया जाता है, ठीक है, ये मेनली रूप से जो प्रयोग करता है वो प्रवर्धित एसी सिग्नल को कम रिएक्टेंस पथ प्रदान करता है ये, ठीक है। तो करेक्ट आंसर ऑप्शन डी में दिया है, राइट आंसर जो होगा इसका डी सही हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। आज का अगला प्रश्न दिया हुआ है, a silicon transistor has to with standard temperature up to, ठीक है, यानी कि सिलिकॉन Transistor का जो स्टैंडर्ड टेम्परेचर है वो कितना है वो उसके बारे में यानी कि बताना है, इसमें पूछ रहा है। तो सिलिकॉन Transistor का स्टैंडर्ड तापमान की अगर बात किया जाए दोस्तों तो ये 250 डिग्री सेल्सियस है, ठीक है। कितना है, 250 डिग्री सेल्सियस है, इसको ध्यान में रखिएगा, क्वेश्चन पूछा जाता है, ठीक है। तो ए में तो कहा 450, तो 450 नहीं होगा, बी में दिया है 250 डिग्री सेल्सियस, तो राइट आंसर जो होगा इसका बी सही हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। आज का अगला प्रश्न दिया हुआ है, Transistor के बेस कलेक्टर जंक्शन का प्रतिरोध होता है किसका, Transistor का, वो भी किसका कह रहा है, बेस का जो यानी कि रेसिस्टेंस जो होता है, बेस का यानी कि रेसिस्टेंस जो होता है उसके बारे में इसमें पूछ रहा है। और बेस का दोस्तों यानी कि रेसिस्टेंस जो होता है, ठीक है, ये ये होता है दोस्तों आपको अधिक होता है, ठीक है, यानी कि ज़्यादा प्रतिरोध होता है। क्या होता है भाई, यानी कि ज़्यादा प्रतिरोध होता है, यानी कि ज़्यादा आर का वैल्यू होता है, ठीक है। तो ए में तो कह रहा है कम प्रतिरोध, तो कम नहीं होता है, मध्यम नहीं होता है, अधिक होता है, जो कि डी में दिया है अधिक। राइट आंसर जो होगा ऑप्शन इसका डी सही हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। आज का अगला प्रश्न दिया हुआ है, क्वेश्चन में कह रहा है एक वाणिज्यिक Transistor में धारा प्रवर्धक गुणांक अल्फा के मान डैश परास डैश होता है, ठीक है ना, यानी कि अल्फा का वैल्यू पूछ रहा है, ठीक है। अल्फा का वैल्यू कितना होता है, तो जीरो दशमलव नौ से लेकर के जीरो दशमलव नौ नौ तक होता है, ठीक है ना, अल्फा का वैल्यू। क्वेश्चन पूछा जाता है, ए में तो कह रहा है एक दशमलव जीरो दशमलव एक से लेकर के जीरो दशमलव एक एक, तो इतना नहीं होता है ना, एक से डेढ़ के पास होता है ना, जीरो दशमलव एक से जीरो दशमलव नौ होता है। ये जो होता है जीरो दशमलव नौ से जीरो दशमलव नौ नौ तक होता है, जो कि डी में दिया है। राइट आंसर जो होगा ऑप्शन इसका डी सही हो जाएगा, ठीक है। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। आज का अगला प्रश्न दिया हुआ है, the zero signal value of IC and VC of output characteristics of transistor is known as, ठीक है। तो इसको क्या कहेंगे भाई, ठीक है दोस्तों, यानी कि इसको जो कहा जाता है, ठीक है ना, इसको जो कहा जाता है ये ऑपरेटिंग पॉइंट कहते हैं। क्या कहते हैं इसको, ऑपरेटिंग पॉइंट कहा जाता है ना, ऑपरेटिंग पॉइंट कहा जाता है। ऑप्शन किसमें दिया हुआ है ऑपरेटिंग पॉइंट, तो ए में दिया है कट ऑफ रीजन, तो कट ऑफ रीजन नहीं कहते हैं ना, सेचुरेशन कहते हैं ना, एक्टिव रीजन कहते हैं, इसको ऑपरेटिंग पॉइंट कहा जाता है, जो कि ऑप्शन बी में दिया है। राइट आंसर इसका बी सही हो जाएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आज का दिया हुआ है, क्वेश्चन में कहा निम्नलिखित में से कौन सा फ्री रनिंग ऑसिलेटर के रूप में उपयोग किया जाता है, किसमें, तो फ्री रनिंग ऑसिलेटर के रूप में हम किसका प्रयोग करते हैं, तो देखिए दोस्तों यानी कि फ्री रनिंग ऑसिलेटर के रूप में जो मेनली रूप से प्रयोग किया जाता है स्टेबल मल्टी वाइब्रेटर का प्रयोग करते हैं। किसका, स्टेबल है ना मल्टी वाइब्रेटर का प्रयोग करते हैं, स्टेबल मल्टी वाइब्रेटर का प्रयोग करते हैं। ऑप्शन किसमें दिया है? स्टेबल मल्टी वाइब्रेटर, तो ए में तो कहा रहा बाई स्टेबल, तो बाई स्टेबल का प्रयोग नहीं करते हैं, न मोनो स्टेबल का प्रयोग करते हैं, न बीजेटी का प्रयोग किया जाता है, ओनली फॉर बाई स्टेबल का प्रयोग किया जाता है, जो कि ऑप्शन डी में दिया है। राइट आंसर की बात किया जाए तो ऑप्शन इसका डी सही होने वाला है। अगला प्रश्न पे चलेंगे। आज का अगला प्रश्न दिया हुआ है, क्वेश्चन में कहा रहा है Transistor के सीसी विन्यास में वोल्टेज प्राप्ति लगभग कितना होता है, ठीक है। तो कॉमन कलेक्टर, सीसी का मतलब क्या हुआ? कॉमन कलेक्टर, और कॉमन कलेक्टर में जो दोस्तों वो ग्रेटर देन वन होता है। क्या होता है? ग्रेटर देन वन होता है। किसमें दिया हुआ है ग्रेटर देन वन? तो ऑप्शन डी में दिया हुआ है, ठीक है ना। राइट आंसर हो जाएगा इसका डी, क्योंकि ग्रेटर देन वन जो दिया है वो वन सॉरी डी में दिया हुआ है, ठीक है। चलिए अगला प्रश्न आज का दिया हुआ है, क्वेश्चन में कहा रहा है कि एक Transistor के लिए धारा लब्धि बीटा उन्नीस है तो धारा लब्धि अल्फा का मान क्या होगा, ठीक है। यानी कि बीटा का मान दिया हुआ है और अल्फा का मान पूछ रहा है, ठीक है। तो जब ये क्वेश्चन पूछ रहा है तो सबसे पहले जानेंगे कि यानी कि अल्फा बराबर जो फार्मूला होता है क्या होता है। तो अल्फा बराबर फार्मूला दोस्तों बीटा बटा वन प्लस यानी कि बीटा होता है। तो बीटा का वैल्यू तो उन्नीस दिया हुआ है और उन्नीस और बट्टा में वन प्लस उन्नीस हो जाएगा, तो बराबर में उन्नीस और बट्टा में बीस। तो समझ सकते हैं जब ये है तो पॉइंट में आंसर आने वाला है और सभी पॉइंट में दिया हुआ है। तो अगर इसको भाग देते हैं, ठीक है, तो यानी कि आंसर जो प्राप्त होता है दोस्तों, इसको भाग देने के बाद जो आंसर प्राप्त होता है वो जीरो दशमलव नौ पाँच प्राप्त होता है। क्या? जीरो दशमलव नौ पाँच प्राप्त होता है, ठीक है। तो ऑप्शन किस में दिया है? ऑप्शन ए में दिया है। तो करेक्ट आंसर जो होने वाला है ऑप्शन इसका ए सही हो जाएगा, ठीक है। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। आज का अगला प्रश्न दिया हुआ है, क्वेश्चन में कह रहा है कि बीजेटी में कितने टर्मिनल होते हैं, ठीक है। क्या है भाई बीजेटी, इसका फुल फॉर्म सबसे पहले समझिए, बाई जंक्शन Transistor होता है। बीजेटी का फुल फॉर्म क्या होता है? बाई जंक्शन, ठीक है, बाई जंक्शन Transistor होता है, ठीक है, बाई जंक्शन Transistor होता है। तो इसमें यानी कि टर्मिनल की संख्या, अब रही बात यानी कि टर्मिनल का जो संख्या होता है वो कितना होता है, तो देखिए दोस्तों बीजेटी में यानी कि तीन टर्मिनल होता है। कितना? तीन टर्मिनल होते हैं। ऑप्शन किसमें दिया है? ए में दिया है तीन, तो राइट आंसर जो होगा ऑप्शन इसका ए सही हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। आज का अगला प्रश्न दिया है बीजेटी के टर्मिनल क्या क्या होते हैं, ठीक है, बीजेटी, ठीक है, बी जे और टी। तो बीजेटी से पहले बताया है इसका फुल फॉर्म यानी कि बाई जंक्शन Transistor होता है। और इसका जो टर्मिनल होता है दोस्तों, ठीक है, इसका जो टर्मिनल होता है वो बेस होता है, ठीक है। उसके बाद देखिए इसका टर्मिनल जो होता है दोस्तों बेस होता है, ठीक है, उसके बाद कलेक्टर होता है, उसके बाद यानी कि एमीटर होता है, बेस, कलेक्टर और एमीटर होता है। ये तीन जो है इसका यानी कि टर्मिनल होता है। ए में तो कहना ड्रेन एमीटर बेस, तो ड्रेन नहीं होता है ना कलेक्ट, उसके बाद जो है कलेक्टर गेट और सोर्स, तो सोर्स नहीं होता है, बेस कलेक्टर और एमीटर, ठीक है। बेस कलेक्टर और एमीटर जो दिया हुआ है ऑप्शन सी में दिया है, तो राइट आंसर जो होगा ऑप्शन इसका सी सही हो जाएगा, ठीक है। चलिए अगला प्रश्न दिया हुआ है आज का, एक सक्रिय इलेक्ट्रॉनिक घटक का उदाहरण है। किसका कहा रहा है दोस्तों? सक्रिय। और सक्रिय का मतलब क्या हो, यानी कि एक्टिव कंपोनेंट। तो चलिए एक्टिव कंपोनेंट को समझते हैं, ठीक है। वैसा सिग्नल जो देखिए शॉर्टकट भाषा में सम, समझिए, जो ठीक है, जो प्रोसेस वो एम्पलीफाई करा सकता है, जो सिग्नल को प्रोसेस वो एम्पलीफाई करा सकता है वो एक्टिव कंपोनेंट है, ठीक है। अब रही बात इसका उल्टा, जो सिग्नल को प्रोसेस वो एम्पलीफाई नहीं कराएगा वो पैसिव कंपोनेंट। तो पैसिव कंपोनेंट में आर हो जाएगा, एल हो जाएगा, सी हो जाएगा, ठीक है। और ट्रांसफार्मर को रख लीजिए, ठीक है। ये सब क्या है भाई? तो ये सब पैसिव कंपोनेंट है। तो इसमें तो एक्टिव कंपोनेंट पूछ रहा है, ठीक है। तो एक्टिव कंपोनेंट जो है चूज करना है। ऑप्शन ए में करा रेसिस्टेंस, तो रेसिस्टेंस पैसिव कंपोनेंट है भाई। रही बात Transistor और कैपेसिटर और इंडक्टर, तो कैपेसिटर किस पर किस पर किस प्रकार का पदार्थ है? तो देखिए दोस्तों कैपेसिटर जो है ये भी पैसिव कंपोनेंट है, ठीक है। लेकिन Transistor दोस्तों एक्टिव कंपोनेंट है, क्योंकि ये सिग्नल को प्रोसेस भी करता है और एम्पलीफाई भी करता है। तो राइट आंसर जो होगा ऑप्शन इसका बी सही हो जाएगा, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न आज का दिया हुआ है, क्वेश्चंस में कह रहा है क्या कि Transistor में अल्फा का विशिष्ट मान जो संग्राहक धारा का उत्सर्जक धारा में एमीटर अनुपात डैश की सीमा में होती है। किसका भाई? तो अल्फा का वैल्यू, ठीक है। तो अल्फा का वैल्यू कितना होता है? तो इससे पहले भी क्वेश्चन पूछा हुआ था, ठीक है। तो देखिए अल्फा का वैल्यू जीरो दशमलव नौ पाँच से लेकर के जीरो दशमलव नौ नौ तक होता है। ऑप्शन किस में दिया हुआ है? तो ऑप्शन ए ही में दिया हुआ है। करेक्ट आंसर जो होगा ऑप्शन इसका ए सही हो जाएगा, ठीक है। मैं आशा करता हूँ आप लोग सारा प्रश्न को अच्छा से समझे होंगे। अगर कोई भी प्रश्न में किसी प्रकार का डाउट है तो प्लीज़ आप लोग उसके लिए कमेंट कीजिएगा। मैं कोशिश करूंगा आप लोगों का कमेंट का बहुत जल्द जवाब देने को। और साथ ही साथ अगर आप लोग अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके वीडियो को ज़रूर शेयर कर दीजिएगा। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट पार्ट में, तब तक के लिए जय हिंद।